परदेश के मुखे मंतरी गुरक्ष पीठा दिश्वर महंत योगी आदितनाथ के पिता शिरी आनंद सिंग बिष्ट के लंबी बिमारी के बाद एमस नई दिल्ली में सुमवार को निधन होने की सूचना पर गुरक्ष नाथ मंदिर परिवार दौरा एक शोग सभा का आयोजन क्या गया जिसमें कारियाले सचिव द्वारी का तिवारी ने शोग संदेश पढ़कर उपस्थित नास संपरदाए के योगी सादू संथ धर्माचार एवं करमचारियों को सुनाया और दो मिनट का मौन रखकर मिर्टक आत्मा के शान्ती के लिए इश्वर से प्रात्ना की माराज जी के बारे में जब हम लोगों ने पूछा तो वे निद्भीक्ता के साथ ये कहे कि हमारे पूरे परिवार का ये सोभाग है कि गोरकषपीट है, गोरकषपीट गोरखनात मंदीर गोरखपूर में कार करने का आउसर मिल रहा है। अस्तब्द रहा गया इसी बीच मंगलवार को उत्राखंड के रिशिकेश में मुखमंत्री योगी आदितनात के पिता का पार्थ शरीर को मेंकेश्वर के फूल चट्री शंशान घाट पर लाया गया जहां मुखमंत्री के बड़े भाई मानें ने पिता को मुखागनी दी इस योगी कमलनात, योगी धर्मेननात, योगी सूरजनात, योगी दिनेशनात, विरेन सिंग, दिविकुमार सिंग, विने गौतम, आनन गुपता, दुर्गेश बजाज, सुनिल गुपता, सहित, गुरकनात मंदिर के सभी करमचारी मुझूद रहे इस समन्द में गुरक पू इस परचणे मुपता, स्सों के सादिर के सादिर के आगेहां, स्से बजनात, एक गैप, और यहां इसटारी म२ आइए अदर पागे, दो मॉने जयाव हो, इक व्रचात Tiffany ऋनात गुर्ञात, पिएए बेक आजक, जातनम रहे लोके आपशाःत, झाल किन सभाएयोगा, ठाल बाल महराज जी के पिता सरी आनन सिंग विष्ट जी के निभ्यन के समाचार सुनकर गोरगनान मंदी परिवार को हरदी तुख हुआ दिसंबर 1934 में गोरगनान मंदी पधारे थे उसमें हम सरी लोग उनके उनसे भेट मुलाकात हुई यह एक धैरमान सरल यंग बर्दभासी तथा असपश्वादी सुखाव के थे महराज जी के बारे में जब हम लोगों ने पूछा तो वे निर्विक्ता के सात्या कहे कि हमारे पूरे परिवार का या स्वभाग है कि गोरग श्पीट गोरगनान मंदीर गोरखपुर में कार करने का आउसर मिल रहा है भगवान गोरगनाजी से वे प्राफना की क्यों अपने इस महान संकल में सन्यासी के रूमें सफल हूँ यद्यपी इधर महिनों से बीमार चड़ रहे थे हम लोग बराबर ही उनके स्वास के बारे में जानकारी लेते रहे एक आएक टेलफून द्वारा याथ हुआ की उनका निधन हो गया है महायूगी गोरगनाजी से मंदिर परिवार क्या प्रार्षना करता है कि उनकी परिवार को इस महान दुख की घड़ी में इस महान दुख को सहन करने की सक्ति दें तथा उनकी आत्मा को सांती पदान करें। इस अउसा पर संपूर मंदिर परवाख दो मिनिट खड़ होकर उनकी आत्मा की सांती हित सर्धाजल अर्पित किया। मेरा नाम योगी धर्मिन नात्य है। मैं गोरक नात्य मंदिर के मुख पुजारी हूँ बर्तमान समय में। मानिय गोरच पिठा दिश्वर और उत्तर प्रदेश के यसस्वी मुख मंत्री मानिय श्री योगी अधित नात्य जी के पिता श्री का दिनांक 24-2020 को निधन हो गया है। इस सोक संदेश को सुनते हुए पूरे मंदिर परिवार की तरफ से आज 21 तारीको 11 बजे सोक सभा कायोजन किया गया था। और पूरे संथ समाज और पूरे मंदिर परिवार इस संदेश को सुनते हुए। फिर्दय की अंतिम गहराई तक इसका सोक वेक करते हुए आज ये सभा कायोजन किया गया था। और इस महान खून आत्मा को सांती और सम्रिधी प्रदान करने के लिए हम लोग संद समाज तह दिल से अउगत। पूज्य गोरक्ष पिठा दुस्वर महराज श्री के पिता जी के दिवंगत होने के सूचना कल हम लोग को मिली। चुकि पिता श्री को हम लोग बहुत पहले मंद्र में जनौरी माहमें मेला पिरियड में। उनको देखे थे हम लोग और उनकी इसमर्ती को याद करते हुए गोरक्ष नात मंदिर परिसर में जो पूलिस दिवस्ता मंदिर सुरच्छा की जिमेदारी जो है। हम लोग पूरे पूलिस परिवार के तरफ से उनके दिवंगत आत्मा की शांती के लिए शिवावतारी भवान गुरगर्ष नाजी से राथना करते हैं। कि उनकी आत्मा को शांती मिले और उनके इस मृति को सबस्त नमन करते हैं। मैं भेरेंडर सिंह गोरक्ष मान मंदिर गोरकूर अपार कश्ट अंभर हो रहा है। कल दिनांग 20 तारीक 20 अप्राइल 2020 को टेलिफोन से ग्याथ हुआ कि परमपुज महराज योगी आदितनाज जी के पिता श्री आनन सिंग विष्ट का लंबी बिमारी के कारण देवासान हो गया। अपार दुख्त गुरगनान मंदिर परिशर के सभी करंचारियों को है क्योंकि वो सभी करंचारियों को एक अपना परिवार संजहते थे। और आज उसी क्रम में पूरे मंदिर के करंचारी एकत्रित हो के परमपुज महराज जी के पिता श्री आनन सिंग विष्ट की आत्मा की सामती और संधांजली अरफित किया और दो मिनट मौन धारण हो के महायोगी गुट्वरगना जी से प्राथना किया। आज मुझे बड़ा दुख के साथ है कहना पर रहा कि जब योगी जी आये थे यहां तो उनको खोशते हुए उनके पिता श्री आनन सिंग विष्ट आये। और आने के बाद जब जी समय गुरगना मंदिर में दर्शन कर रहे थे तो उसी समय संजोग ऐसा था कि योगी जी भी टहलते हुए मंदिर में ही चले गए। तो दोनों लोहों से पुत्र और पिता से भेंट हुआ। भेंट होने के बाद उन्होंने हाल चाल लिया, हाल चाल लेने के बाद यहां रात्री बिश्राम भी किया। संजोग से अवैद्मा जी महराज जी उस समय नहीं थे, तो उनकी मिलने के लिए इंतजारी में एक दो दिन भूके भी। जब बड़े महाराजी अवजनाजी महाराजी आ गए तो फिर मिलके फिर उन्हों यहां से गुरगनान मंदिर से प्रस्थान किये उनकी कुछ बाते याद आके और भी दुख प्रकट होती है जब हम और योगी जी और उनके पिता अनन सिंग बीष्ट एक पासी बैठे थे तो समर्पित हो रहे हैं लेकिन मैं आपको उनके पिता जी ने योगी जी से कहा कि देखिए हम आपको बता रहे हैं कि पद पाना असान होता है ने पद का निर्वाह करना कठीन होता है पुत्र यह सब अपने ध्यान में रखते हुए कदम बढ़ाईएगा तो योगी जी ने सहर सुईकार किया कि पिता जी आपके मान सम्मान को हम उंचा ही करेंगे इसलिए आए आज शोक सभा में कि कल पुजने महराज जी के पिता साब का जो ध्यावसान हो गया उसकी शोक की लहर जो है पूरे देश में एकनम आज की तरफ फैल गई और जिससे पुरा सभाय जो है शो शक्ति का जाना बहुत ही बड़ा दुख का विशह है इसके लिए हमारा संपूर्ण सिंधी समाज और सिख समाज मंदिर में आकर के पूज महराज जी के पूजने महराज जी गुरु गोरखनाज जी के स्थान पे और दिमंगत आत्मा को शांती प्रदान करता है और सद्धा पिता श्री आनंत सिंग बिश्ट जी का द्यानत हुआ इस उसर पर उन्हें सरदांजली आर्पित करते हुए प्रात्ना की गई कि उनकी आत्मा को असीम सांती प्रदान करें